अस्सलाम वालेकुम मैं homoeopathic doctor Erum Butt, vice chairperson COH Pakistan. आज का जो हमारा टॉपिक है वो हमारी होम्योपैथिक मेडिसिन ADRENALINUM है। सारकोड है और एड्रीनल ग्लैंड की जो सिक्रेशंस हैं उससे ये दवा तैयार की गई है। ये दवा जो है तमाम पोटेंसीज़ में इस्तेमाल की जा सकती है, लेकिन आम तौर पर इस दवा को टू एक्स या सिक्स एक्स में इस्तेमाल किया जाता है। आज मैं आपको क्लिनिकली इसका यूज़ बताऊंगी कि क्लिनिकली हम इस दवा को कहाँ इस्तेमाल करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि जो हमारे एड्रिनल ग्लैंड हैं इनको सुप्रारीनल ग्लैंड भी कहते हैं। ये ग्लैंड जो है दो हैं तादाद में और दोनों ग्लैंड जो है हमारी किडनीज़ के ऊपर पाए जाते हैं। इन ग्लैंड से जो हार्मोन रिलीज़ होते हैं उनका काम हमारी बॉडी के मेटाबॉलिज़्म को, हमारे इम्यून सिस्टम को और हमारे ब्लड प्रेशर को रेगुलर करना होता है। इसके अलावा भी ये बहुत सारे काम अंजाम देते हैं, लेकिन जो मेन इनके फंक्शन है वो यही है कि ये हमारे metabolism, immune system, blood pressure और हमारे स्ट्रेस को कंट्रोल करते हैं। अगर हमारे एड्रिनल ग्लैंड जो हैं ये उतनी मिकदार में हार्मोन प्रोड्यूस ना करें जितनी मिकदार में बॉडी को ज़रूरत है, तो उस सूरत में फिर एड्रिनल इनसफिशेंसी हो जाती है। इस एड्रिनल इनसफिशेंसी को एडिसन्स डिज़ीज़ कहा जाता है। लिहाजा अगर एडिसन्स डिज़ीज़ पाया जाए किसी भी पेशेंट में, मर्द में, औरत में, तो वहाँ हम अपनी इस होम्योपैथिक मेडिसिन को इस्तेमाल करते हैं। जब एडिसन्स डिज़ीज़ का डिज़ीज़ हमारे सामने आता है तो उस सूरत में फिर जो सिम्टम्स हमारे सामने आते हैं वो ये कि पेशेंट को भूख नहीं लगती, नोज़िया, वॉमिटिंग, diarrhea पाया जाता है, थकावट का एहसास पाया जाता है, वज़न कम होना शुरू हो जाता है, स्किन जो है पिगमेंटेड होना शुरू हो जाती है, ब्लड प्रेशर लो होना शुरू हो जाता है और बहुत ज़्यादा इरिटेबिलिटी पाई जाती है। लिहाजा ये सारी चीज़ें मिलकर जो एक मर्ज़ बनाती हैं उसे एडिसन्स डिज़ीज़ कहते हैं। लिहाजा ये जो हमारी ADRENALINUM मेडिसिन है ये एडिसन डिज़ीज़ की बेहतरीन दवाइयों में से एक दवा है। इसके अलावा इस दवा में ग्रेव डिज़ीज़ पाया जाता है। अब ग्रेव डिज़ीज़ क्या है? अब मर्ज़ तो एक नाम है ग्रेव डिज़ीज़ का, ग्रेव ग्रेव डिज़ीज़ हम इसे कहते हैं, लेकिन हमने चलना होता है सिम्टम्स के ऊपर। लिहाजा अगर हमें सिम्टम्स मिलें तो उस सूरत में फिर हम इस दवा का इस्तेमाल करते हैं। अब ये ग्रेव डिज़ीज़ जो है ये क्यों कर पैदा होता है? ये एक इम्यून डिसऑर्डर है जिसमें हमारे थायराइड हार्मोन जो है उनकी प्रोडक्शन ज़्यादा होना शुरू हो जाती है, यानी जिसे आप hyperthyroidism कहते हैं, उसके नतीजे में ग्रेव डिज़ीज़ जो है वो पैदा होता है। फिर इसमें भी जो हमें सिम्टम्स मिलते हैं उसमें ये आता है कि anxiety पाई जाती है, बेचैनी पाई जाती है, हाथ और उंगलियां जो है वो कांपती हैं, पेशेंट जो है हीट से बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होता है, वज़न कम होना शुरू हो जाता है, हालांकि उसकी खुराक बिल्कुल नॉर्मल होती है। और उसके अलावा थायराइड ग्लैंड जो है वो एनलार्ज कर सकता है, यानी गिलहड़ का मसला सामने आ सकता है और जो ख़वातीन में उनका मंथली साइकिल है वो डिस्टर्ब हो सकता है। तो ये सारी प्रॉब्लम जो है हमें ग्रेव डिज़ीज़ में मिलती है। लिहाजा अगर एडिसन्स डिज़ीज़ का लफ्ज़ आपके सामने आए तो आपको पता होना चाहिए कि इसमें क्या सिम्टम मिलेंगे। अगर ग्रेव डिज़ीज़ हमारे सामने आए तो हमें पता होना चाहिए कि इसमें हमें कौन से सिम्टम मिलेंगे। ये मैं बात इसलिए कह रही हूँ कि एक तो हम होम्योपैथी में मर्ज़ के नाम के ऊपर इलाज नहीं करते, लेकिन हम मर्ज़ के नाम के ऊपर इलाज को नज़रअंदाज भी नहीं करते हैं। पेशेंट जो है मुख्तलिफ टेस्ट करवा के आया है और उसने आके आपको सिर्फ इतना ही बताया है कि डॉक्टर्स ने कहा है कि मुझे एडिसन्स डिज़ीज़ है या मुझे ग्रेव डिज़ीज़ है, तो बीइंग ए होम्योपैथ आपको पता होना चाहिए कि एडिसन डिज़ीज़ किस वजह से आता है और ग्रेव डिज़ीज़ किस वजह से आता है। एडिसन डिज़ीज़ जो है वो एड्रिनल ग्लैंड की इनसफिशेंसी की वजह से आता है और ग्रेव डिज़ीज़ जो है hyperthyroidism की वजह से आता है। तो इन दो ए, नाम के ऊपर और इनके नतीजे में जो अलामात पैदा होती हैं उनके ऊपर आपको पता होना चाहिए कि हम अपनी होम्योपैथिक मेडिसिन एड्रा ADRENALINUM को भी इस्तेमाल करवा सकते हैं। गो हमारे पास एडिसन डिज़ीज़ के लिए, ग्रेव डिज़ीज़ के लिए बहुत सारी दूसरी मेडिसिन है, लेकिन हम इस दवा को भी इस्तेमाल करवा सकते हैं। फिर इस दवा को जो क्लिनिकली इस्तेमाल करवाया जाता है वो arteriosclerosis के लिए इस्तेमाल करवाया जाता है, यानी हमारी खून की शरेयानें अगर तंग हो गई हैं तो उसके नतीजे में जो मसाइल पैदा होते हैं, ख़ास तौर पर हाई ब्लड प्रेशर का जो मसला आता है, उसमें हम इस दवा को इस्तेमाल कर सकते हैं। इस दवा को एंजाइना पेक्टोरिस में इस्तेमाल किया जाता है। दिल के बहुत सारे मसाइल हैं जिसमें इस दवा को इस्तेमाल किया जाता है। जैसे एक तो भी मैंने एंजाइना पेक्टोरिस आपको बताया, दिल की धड़कन बहुत ज़्यादा तेज़ हो जाती है, नब्ज़ जो है आपकी पल्स जो है वो भी तेज़ होती है, हार्ट बीट जो है इर्रेगुलर होती है और इंटरमिटिंग होती है। इसका मतलब ये होता है कि कुछ देर के लिए रुक जाती है। तो लिहाजा दिल के अमराज में भी इस दवा को बड़ी कामयाबी के साथ इस्तेमाल करवाया जाता है। एनीमिया में इस दवा को इस्तेमाल करवाया जाता है, छपाकी में इस दवा का इस्तेमाल किया जाता है। फिर अगर बहुत ज़्यादा कै पाई जाती हो, कै रुक ना रही हो तो वहाँ पर भी इस दवा को इस्तेमाल किया जाता है। अखराज खून की बेहतरीन दवाइयों में से एक दवा है। अखराज खून जिस्म के किसी हिस्से से भी हो रहा हो, नाक से, मुंह से, कान से, हलक से, मैदे से, रेक्टम से, यूट्रस से, कहीं से भी अखराज खून अगर पाया जा रहा हो तो ये दवा बेहतरीन काम करती है। कैंसर के पेशेंट जो हैं उनमें अगर एड्रिनल डिस्टर्बेंसेस आ रही हों, यानी कैंसर के पेशेंट अगर जो हमारे एड्रिनल ग्लैंड्स हैं उनकी ख़राबियाँ पाई जा रही हों साथ में, तो फिर कैंसर पेशेंट में भी इस दवा को इस्तेमाल किया जाता है। वैसो कॉन्स्ट्रिक्शन यानी आपकी ब्लड वेजल की अगर कॉन्स्ट्रिक्शन पाई जा रही है तो इस दवा को इस्तेमाल किया जाता है। आपकी जो मेन नाली है एओर्टा जिसको कहते हैं, अगर उसकी इन्फ्लेमेशन पाई जा रही है तो भी हम इस दवा को इस्तेमाल करवाते हैं। इस दवा में दो चार और भी चीज़ें पाई जाती हैं जिनके पेश नज़र हम इस दवा का इस्तेमाल करते हैं। वो ये कि कुव्वत अचानक खो जाती है, वेस्ट हो जाती है और आपकी कुव्वत जो है तेज़ी के साथ जो है ना वो ख़त्म होती है और लागरी जो है तेज़ी के साथ जो है आपके पास आना शुरू हो जाती है। आने का मतलब ये कि आपका जिस्म जो है वो लागर होना शुरू हो जाता है। देखिए हमारी एक दवाई है आयोडम, उसमें भी हम यही कहते हैं कि पेशेंट जो है तेज़ी के साथ कमज़ोर होना शुरू होता है, उसका वज़न कम होना शुरू हो जाता है, हालांकि वो अच्छा खाता पीता है। बिल्कुल इसी तरह इस दवा में भी पेशेंट की जो खुराक है वो बिल्कुल ठीक होती है, लेकिन पेशेंट जो है अपनी स्ट्रेंथ खोने लगता है, पेशेंट जो है वो तेज़ी के साथ लागरी का शिकार होना शुरू हो जाता है, तो वहाँ पर भी आप इस दवा को इस्तेमाल करवा सकते हैं। इस दवा के बारे में ये भी कहा जाता है कि अगर खाना खाने के फ़ौरन बाद शुगर एकदम से हाई हो जाए तो आप वहाँ पर भी इस दवा को इस्तेमाल करवा सकते हैं। लेकिन इसके जो मेन यूजेस हैं इस दवा के वो यही हैं कि एक तो ये एडिसन डिज़ीज़ में इस्तेमाल होती है, ग्रेव डिज़ीज़ में इस्तेमाल होती है, हार्ट की प्रॉब्लम इसके ज़ुमरे में आती हैं। फिर अखराज खून की ये बेहतरीन दवाइयों में से एक दवाई है जहाँ पर आप इस दवा का इस्तेमाल कर सकते हैं। यही इस दवा के क्लिनिकल यूजेज़ हैं। आप hypertension में भी इस दवा को कामयाबी के साथ इस्तेमाल कर सकते हैं कि ये ब्लड प्रेशर को लो कर देती है। तो आप चाहें तो इस दवा को थर्टी पोटेंसी में टू हंड्रेड में इस्तेमाल कर लीजिए, चाहे तो आप इसको लो में ले आइए, टू एक्स में इस्तेमाल कर लीजिए, थ्री एक्स में इस्तेमाल कर लीजिए, ये आपकी अपनी मर्ज़ी है। बाकी according to totality of symptom आप किसी भी दवा को इस्तेमाल कर सकते हैं। शुक्रिया।